आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी besan ki sabzi और इसे बनाना बहुत ही आसान है और आप देख सकते हैं बिल्कुल डिफरेंस तरीके से बना हुआ है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। हेलो फ्रेंड, मैं Priyanka PRIYANKA DCV YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग को दिल से शुक्रिया अदा इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए और अपना इंपॉर्टेंट टाइम देने के लिए। अगर आप लोग मुझे इतना प्यार और सपोर्ट नहीं देते तो यहाँ तक पहुँचना मेरे लिए मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। तो आप लोग को दिल से शुक्रिया अदा मुझे इतना पसंद करने के लिए और उम्मीद करते हैं कि आगे भी आप लोग मुझे इसी तरीके से सपोर्ट करिएगा। तो चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसे। तो बनाने के लिए पहले लेंगे खाली बोल, इसमें डालेंगे दो कप बेसन। ये चना वाला बेसन है, तो आप इसको किसी भी कटोरी या कप को नाप कर लीजिए, उसी से आप लीजिए दो कप बेसन या दो कटोरी बेसन और इसको छान लेंगे। आप जितने लोग के लिए बना रहे हैं उसी को अकॉर्डिंग लीजिएगा। छानने से ये होता है कि बेसन बिल्कुल फ्लफी हो जाता है। इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे इसमें हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच से भी कम, एक छोटी चम्मच से भी कम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा गरम मसाला और नमक। सबको डालने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक आटा लगा के तैयार कर लेंगे। बिल्कुल आपको गीला इसका आटा नहीं लगाना है। अगर गीला आटा लगाएँगे तो ये बहुत ही अच्छे से शेप नहीं लेगा, तो इसलिए आपको आटा ऐसा लगाना है कि जिस तरीके से हम इसका शेप दें तो उस तरीके से ये शेप ले ले। तो थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका हम आटा लगाएँगे। एक ही बार में आपको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अगर एक ही बार में आप पानी डालिएगा तो ये आटा जो है गीला भी हो सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं ना, तो उसी की तरह से थोड़ा सा सख्त लगाएँगे। तो इसका हम आटा लगा के तैयार कर लेते हैं और इसे देखते हैं बनाना कैसे। बनाने के लिए आपको चलिए देखते हैं इसको शेप कैसे देना है। तो पहले इसका छोटा छोटा पेड़ा निकाल लेते हैं और इसको हम शेप देंगे। और ये बहुत ही आसान है बनाना, एक बार आप देख लिए तो बार बार इसी तरीके से बनाइएगा, हंड्रेड परसेंट मेरा गारंटी है। और इसको हाथों के बीच में रखते हुए इसको चपटा कर लेंगे, जैसे रोटी का हम बिल्कुल शेप देते हैं ना, जैसे हम हाथ से रोटी बनाते हैं उसी तरीके का इसको हम चपटा करेंगे और बीच में आपको पेन रख के इसका शेप देना है। इस तरीके से बनाएँगे जैसे मछली होता है ना, कटने के बाद दिखता है, बिल्कुल उसी तरीके का शेप देके इसको हम बनाएँगे। तो चलिए देखते हैं। तो ये देखिए, बीच में पेन को डालेंगे और इस तरीके से इसको हम बंद कर देंगे। कैसे बंद करेंगे, जो पहले ज़माने में लोग बनाते थे ना लिट्टी, बिल्कुल उस तरीके से, या जिस तरीके से हम लोग गुजिया बनाते हैं ना उसी तरीके से। और आपको बिल्कुल इसी तरीके से आपको सील कर देना है। और जिस साइड से हम पेन को लगा रखे हैं उस साइड को बिल्कुल भी नहीं बंद करेंगे, क्योंकि वहाँ से हमें होल्स चाहिए, इसलिए हम बीच में पेन लगाए थे। तो आप पेन की जगह पर पेंसिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई लकड़ी का। और इस तरीके से सावधानी से पेन को निकाल देंगे और सारे इसी तरीके से हम बना लेंगे। और आप लोग से मेरा एक ही रिक्वेस्ट रहता है कि आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक, शेयर और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ भी करिए। और अगर अभी तक से आप आदिवासी ओरिजिनल ऑयल का वीडियो नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पे अपलोड हो चुका है आदिवासी ओरिजिनल ऑयल होता कैसा है, उसका वीडियो आप जाके देख सकते हैं। और देखने के बाद उसे आप मंगा भी सकते हैं, कैसे मंगाना है, क्या है, सब कुछ उसके बारे में हम आपको बता चुके हैं। और इस तरीके से देखिए दूसरा भी हम आपको एक बार बना के दिखा देते हैं। तो इसी तरीके से आपको चपटा करना है और बिल्कुल बीच में पेन रखेंगे और इसको हम सील कर देंगे। ज़्यादा हमें पतला नहीं रखना है, ना ही ज़्यादा मोटा रखना है, मीडियम थिकनेस का हम इसको रखेंगे। और ये देखिए इस तरीके से इसको बिल्कुल बंद कर देंगे और पेन को निकाल लेंगे। और इसे चलते हैं उबालने के लिए। तो उबालने के लिए पहले से हम कुकर में जो है पानी उबलने के लिए रख दिए। पानी जो है हमारा बहुत ही अच्छे से उबल गया है तो एक एक करके सारा हम इसमें डाल देंगे और इसे उबलने देंगे। तो चलिए देखते हैं। पानी हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है तो एक एक करके सारा हम पानी में डाल देंगे और इसे उबालेंगे। उबालना आपको बिल्कुल हाई फ्लेम पे नहीं है, मीडियम टू लो फ्लेम पे उबालना है, क्योंकि हाई फ्लेम पे उबालेंगे ना तो ये बहुत अच्छे से उबलेगा नहीं, इसलिए मीडियम टू लो फ्लेम पे उबालने का कोशिश करिएगा। उससे जो है इसका शेप भी बना रहेगा और बहुत ही अच्छे से उबल भी जाएगा। तो ये देखिए पाँच मिनट तक इसे हम उबाले हैं और उबलने के बाद कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो इसे निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे, फिर इसको हम कट करेंगे, क्योंकि गरम गरम में इसको कट नहीं करेंगे नहीं तो ये थोड़ा सा टूट भी सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है, आपको हम एक निकाल के भी दिखा देते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये पक गया है। तो अब इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए और इसका तब तक से मसाला बना लेते हैं। मसाला बनाने के लिए इसमें लेंगे राई, क्योंकि मछली जब बनाते हैं तो अक्सर हम उसमें राई का इस्तेमाल करते हैं ना, तो उसी तरीके से थोड़ा सा हम बनाएंगे। और इसमें डाल देंगे जीरा एक छोटी चम्मच और कुछ इसमें मसाला डालेंगे, ज़्यादा नहीं बहुत ही कम। थोड़ा सा इसमें डाल देंगे लौंग, लाची और तीन से चार तेज़पत्ता, इस तरीके से इलायची सब कुछ डाल के और गोल वाली मिर्च इसका मसाला बना के हम तैयार कर लेंगे। और यहीं पर डाल देंगे लहसुन। लहसुन हम तीन गांठ इस्तेमाल किए थे, यानी कलियों की बात करें तो दस से बारह इसमें कलियां थी। और ये हमारा मसाला बिल्कुल बन के रेडी हो गया। तो सारे मसाले को भी निकाल के एक साइड रख लेंगे और तब तक से हमारा जो है ये ठंडा हो चुका है, तो अब इसको हम कट कर लेते हैं। तो आप इसको अपने शेप में कट कर सकते हैं, जैसे आपका मन हो, जिस तरीके से आप इसका शेप देना चाहते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से एक एक करके कट कर लेंगे। पहले हम इसका साइड से हटा देंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से इसमें आपको होल्स दिख रहा है। दूसरा कट करके दिखाते हैं। थोड़ा सा और भी ज़्यादा आप चौड़ा बनाइएगा ना तो बिल्कुल मछली की तरह इसका शेप आएगा। तो आप जैसे बनाना चाहते हैं उस तरीके से आप बना सकते हैं। और ये देखिए इस तरीके से हमें कट करना है, सारे कट करके निकाल लेंगे। फिर उसके बाद इसे चलेंगे फ्राई करने के लिए। तो सारे को हम कट कर लिए, थोड़ा सा पतला पतला पीस में हम कट किए हैं। आप चौड़ा चौड़ा पीस में कट करिएगा तो और भी अच्छा लगेगा देखने में। तेल को गर्म कर दिया है। सरसों का तेल अक्सर हम इस्तेमाल करते हैं तो फ्राई करने के लिए भी सरसों का तेल ही लिए हैं। सरसों के तेल में एक एक पीस करके सारे पीस को डालते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। हाई टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे, लो फ्लेम पे बिल्कुल भी फ्राई नहीं करेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। सरसों का तेल हेल्दी भी होता है और टेस्टी भी होता है, इसलिए अक्सर भी हम कुकिंग करते हैं तो सरसों के तेल में ही करते हैं और अक्सर हम अपने वीडियो में बताते भी हैं आपको। एक एक करके डालते जाएंगे, इसे उलट पलट करके हम इसे फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए कितना प्यारा से इसमें कलर आ गया, आप देख सकते हैं। इसे दोनों तरफ से सेक लेंगे बहुत ही अच्छे से। दो से तीन मिनट में बिल्कुल सेक के तैयार हो जाता है मीडियम टू लो फ्लेम पे। अब इसे निकाल लेंगे। निकालने के लिए इस तरीके का छन्नी का इस्तेमाल करेंगे। इससे ये होता है कि तेल बिल्कुल अलग हो जाता है और बहुत ही अच्छे से निकल जाता है। और ये जो है फ्राई करने के बाद बिल्कुल क्रंची हो गया है, बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरीके से भी आप इसका टेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि नमक और कुछ मसाले हम पहले से ऐड किए हुए थे, इसलिए बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। दूसरा बैच भी इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे और बचे हुए तेल में हम मसाला को भूनेंगे।
तो बचे हुए तेल में ही हम मसाला को भुनेंगे। अभी हम इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं डालेंगे, जब कम लगेगा तो फिर इसमें तेल डालेंगे। और ये हम सारा फ्राई करके निकाल लिए और आप देख सकते हैं कितना क्रंची और बिल्कुल इसका कलर चेंज हुआ है। इस तरीके से आपको फ्राई करना है। तो इसमें डालेंगे पहले से जीरा। जीरा एक छोटी चम्मच और जीरा को जैसे ही चटक जाएगा तो इसमें डाल देंगे जो हम मसाला पीस के रखे थे। मसाला को डालने के बाद तब तक भुनेंगे जब तक इसका कच्चा पन्ना निकल जाए और इससे तेल ना रिलीज़ होने लगे, तब तक आपको भुनना है। और ये देखिए इस तरीके से आपको मीडियम टू लो फ्लेम पे भुनना है। मसाला अक्सर मीडियम टू लो फ्लेम पे ही भुनने का कोशिश करिए, क्योंकि हाई फ्लेम पे मसाला भुनने से मसाला जल भी जाता है और उसका स्वाद भी नहीं आता है। और इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, सूखे मसाले जैसे एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के इसमें डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला आप कोई भी डाल सकते हैं जो आप खाना पसंद करते हैं। और इसमें आपको कुछ भी नहीं डालना है। कभी भी हम कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर का इस्तेमाल नहीं करते हैं। जो भी हमें डालना होता है तो ग्रीन वाला मिर्च डालते हैं या रेड वाला जो मिर्च आता है वो डालते हैं, तीखा स्पाइसी जो होता है। और इसमें डाल देंगे नमक। नमक डालने के बाद इसको पका लेंगे और थोड़ा सा इसमें डालेंगे दही। दही से ये होगा इसका खट्टापन आएगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो दही डालने के बाद आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको चलाते रहना है, नहीं तो दही जो है मसाला में जाने के बाद फट भी जाता है। दही आपको रूम टेम्परेचर पर लेना है, ज़्यादा ठंडा भी नहीं लेना है। और इसे चलाते हुए देखिए इस तरीके का हमारा मसाला बनके बिल्कुल तैयार हो गया है और आप देख सकते हैं मसाले में हमारा दही फटा भी नहीं है। और पाँच मिनट हो गया है मसाला भुनते हुए तो ढक्कन हटा के एक बार चेक करते हैं कि हमारा मसाला किस तरीके से भुना है। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारा मसाला बिल्कुल भुन गया है और आपको साइड से तेल भी अलग दिख रहा होगा। तो यही होता है परफेक्ट मसाला भुनने का तरीका। तो साइड से बिल्कुल तेल जो है रिलीज़ हो गया है, तब इसे हम इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद अगर आप ग्रेवी वाला सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अगर ज़्यादा ग्रेवी वाला पसंद करते हैं तो। अगर कम ग्रेवी वाला सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो कम पानी ऐड करिएगा। और ये सारे मसाले को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साइड से जितने भी मसाले हैं उनको हम निकाल लेंगे। और उसके बाद ये हमें भुनते हुए पाँच से सात मिनट हो गया था, इसी तरीके से आपको मसाला भुनना है। अब यहाँ पे हम ऐड कर देंगे पानी। पानी हम अब ऐड कर रहे हैं एक कप भर के, क्योंकि हमें बनाना है ग्रेवी वाला सब्ज़ी, इसलिए पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं। और पानी डालने के बाद सारे को मिक्स कर देंगे एक दूसरे के साथ। और पानी डालने के बाद आपको पकाना है दस मिनट के लिए। और जब भी, भी आप पानी डालिए तो एक बात का ध्यान रखिएगा कि पानी आपको उबला हुआ ही डालना है, कच्चा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। और जो थोड़ा सा बेसन हमारे पास बचा हुआ था उसी में पानी डालकर उसको भी इसके साथ डाल दिए। इससे ये होगा एक फ़ायदा कि हमारा ग्रेवी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और विदाउट टमाटर का ये सब्ज़ी हम बना रहे हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। ना ही टमाटर इसमें डालें, ना ही हम प्याज डाले हैं। विदाउट टमाटर और प्याज की सब्ज़ी बनके तैयार होता है। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसमें उबाल आने लगा है। जो हम फ्राई करके रखे थे बेसन को ना, वो सारा इसी पे डाल देंगे। और डालने के बाद पाँच मिनट तक इसको पकाएँगे खुले में ही बिल्कुल, और ढक के भी आप पका सकते हैं। पाँच मिनट पकाने के बाद देखते हैं कि हमारा सब्ज़ी कैसा बनके तैयार हुआ है। और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। इसे आप चावल के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ, पराठा के साथ भी खा सकते हैं।
नान रोटी आप घर पे इजी तरीके से कैसे बना सकते हैं, उसका भी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आप नहीं देखें तो जाकर PRIYANKA DCV पे देख सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है तो हमारा सब्ज़ी बनके तैयार हो गया है। अब इसे हम करेंगे बंद और ठंडा होने के बाद आपको हम सर्व करके दिखाते हैं। और आप लोग से मेरा एक ही रिक्वेस्ट आता है कि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अपने PRIYANKA DCV YouTube channel को सब्सक्राइब करिए। और ये देखिए हमारा सब्ज़ी जो है बिल्कुल बनके तैयार हो गया ठंडा होने के बाद हम इसे सर्व कर दिए। तो आप इसे रोटी चावल के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आपको इस सब्ज़ी का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करके जाइए।